वाराणसी के अलावा अपने गृह राज्य गुजरात की Vadodara सीट से Narendra Modi की उम्मीदवारी के पीछे कई तर्क दिए जा रहे हैं। एक तर्क ये भी है कि वाराणसी में आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल से मिलने वाली कड़ी चुनौती और वहां जीत सुनिश्चित नहीं होने की वजह से मोदी ने गुजरात में बीजेपी की सबसे सुरक्षित सीट Vadodara से चुनाव लड़ने का मन बनाया। लेकिन Vadodara से मोदी की उम्मीदवारी के पीछे एक और वजह है, मध्य गुजरात में बीजेपी की स्थिति मजबूत करना। मध्य गुजरात में कुल 6 लोकसभा सीटें हैं और Vadodara को छोड़ दे तो यहां बीजेपी की स्थिति उतनी अच्छी नहीं। 2009 में कांग्रेस ने मध्य गुजरात में बीजेपी को बराबरी की टक्कर दी थी और 6 में से 3 सीटें आनंद, खेड़ा और दाहोद जीत ली गई थी। Vadodara, पंचमहल और छोटा उदयपुर बीजेपी के खाते में गई थी। इस बार भी कांग्रेस ने इन 3 सीटों से अपने निवर्तमान सांसदों को ही मैदान में उतारा है। कांग्रेस का लक्ष्य Narendra Modi को उनके होम टर्फ में ही घेरने और मध्य गुजरात में अपनी स्थिति और मजबूत करने का है।
2004 में 26 में से 12 सीट ली थी, 2009 में 26 में से 11 सीट ली थी और इस दफा उसमें 5 बढ़ोतरी करके रिकॉर्ड ब्रेक सीट लाएंगे और यूपीए 3 बनाएंगे। गुजरात में तो उसका कहीं भी किसी भी जगह पे कहीं लहर नहीं दिखाई दे रही है।
Vadodara से खुद Narendra Modi का मैदान में उतरना बीजेपी की रणनीति है, जिसमें वो कांग्रेस के वर्चस्व वाले मध्य गुजरात में पार्टी की स्थिति मजबूत करना चाहती है। लक्ष्य है इस बार मध्य गुजरात की सभी 6 सीटें जीतना।
सेंट्रल गुजरात से फॉर्म भर रहे हैं तो नेचुरली डेवलपमेंट यहाँ पे ज़्यादा होगा। और दूसरा, एज इलेक्शंस की तारीख नज़दीक होती जा रही है तो automatically people of Gujarat would like to elect their prime minister candidate, और इसीलिए सेंट्रल गुजरात की सब कॉन्स्टिट्यूंसीज में भी स्लोली स्टेडीली हम लोग आगे बढ़ रहे हैं।
अगर मोदी बड़ौदा में रहते हैं तो उसकी spill over effect near by constituency में हो सकती है कि जहां से अगर दिनशा पटेल के या राम सिंह परमार के मत कुछ टूटे तो एक दो और सीट बीजेपी को आ सकती है। ये भी कंसिडरेशन उसके पीछे हो सकता है।
2012 के पिछले विधानसभा चुनाव में भी मध्य गुजरात में कांग्रेस का प्रदर्शन बाकी इलाकों के मुकाबले बेहतर रहा था और बीजेपी के 21 सीटों के मुकाबले कांग्रेस ने यहां से 17 सीटें जीतने में सफलता पाई थी।
1999 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने गुजरात की 26 में से 20 सीटें जीती थी, जो कि पार्टी का गुजरात में अब तक का सबसे अच्छा प्रदर्शन है। Narendra Modi के मुख्यमंत्री बनने के बाद से पिछले दो लोकसभा चुनाव में बीजेपी अपने इस रिकॉर्ड की बराबरी नहीं कर पाई है। इस बार सभी 26 सीटें जीतने के लक्ष्य के साथ चुनाव में उतरी बीजेपी के लिए मध्य गुजरात और आदिवासी बहुल इलाकों में कांग्रेस के वर्चस्व को तोड़ना एक बड़ी चुनौती होगी। Nishant Saurabh, DD news, Dahod.